डॉक्टर वन्जारा बेदी दी पुस्तक मेरा नान का पिंड पैलाग मेरा नान का पिंड गुडा उत्तम सेंग नान की मिटी माँ दे दुद वर्गी हुन दी है स्वच मिठी ते नरुई मेरा नान के पिंड दना गुडा उत्तम सेंगे जो जिला जेलम देख तैसील गुजर खान वेच्च है आम बोल चाल चासी एनूं गुडाई केंतेया पामे गुडा शबद गड तो विगड के बणिया पार ये लफज सानू हमेशा गुड वांग मिठा लगता है अजवी ये लफज कोड़े कसेले पला मिच मिश्री कोड देन दे ये दी ता सीरी को जेवजी बन गई है गुडा लफज साडेले जिवे गुड तो बने शैदा छत्ता होए जिनू नानकियाने मख्यारियां वांग लम्मी का लणानाल सिर्जिया है तो जो मुच कुल देसार लुत्फ देन लगता है इति हास्त अस्ता है केसे लाकेज कदे महराजा रंजीत सिंग दे एक जर्नेल उत्तम सिंग दी गड़ी सी अजपामे उस गड़ी दे खंडर भी किते नी लबदे पर उत्तम सिंग बारे कई दंद कता हमा गुडे दे लोकां दी प्रमपरा बणिया होई याने नाना जी दस्या कर दे जदो जेलम दे लाकेज दे महराजे दा कबजा हो गया तर जर्नेल उत्तम सिंग ने एसे लाकेज दी फोजी एहमियत नों मुक्रा कदे आ अपने कुझ से पाईया ना ले थे खेमे आगड़े फिर उना ने थे एक गड़ी उसार ने चाई उदो एसे लाकेज दी लागपाग सारी पेंडू वसों मुसल्लकी सी विरला विरला कोई हटवानियां एकके दुखे गरांच रंदा सी लाकेज दे बहुते हिंदू मुसल्माना दी राजसी चर्त वेले नमाजी बाण गय सान जेडे विरले हिंदू सानवी वो अपनी मूल पचान गवा बैठे सान वो था जिते अज गुड़ा वस्या होया है कदे बिल्कुल बिया बान सी निरे चाड सन जा शरीं फुलाही ते किक कर दे दरखत जिनच बींडियां दी ट्रीं ट्रीं डड़वां दी ट्रें ट्रें शूक दे सपां दे फंकारे एक निमा पर ड्रोना शोर मचाई रख दे फुलाप मोहारे खिर दे ते बिना किसे मनुखी साहां दी चोदे चड़के मिट्टी हो जान दे एसे लाके दी फौजी एहमियत नू पच्छान के जर्नेल उत्तम सिंग ने थे एक छोटी जी गड़ी उसार नी चाई रोज शाम तक गड़ी दियां जो नीहां खुणियां जान दियां अगली स्वेर उमुड मिटी नड़ पर यह हुयां मिल दियां दिने जड़ी दिवार उसारी जान दी अगले दिनो दी इट इट बिखरी मिल दी जद इस कसब दी खबर सरदार उत्तम सेंग तक पुझी था उन्हें इलाके दे चोदरिया अवानानु सद के कारण पुझे आव। सारे त्रे गडेज कुम्ने रणेन जेडी शय उन्हा की पसंद नहीं उट्टाई के टेरी कार छोडनेन उन्हाने दस्या ती अगले दिन राती जर्न्याल उत्तम सेंग खुद उस सारी वळी थांते जा खड़ा होया राथ हने रिसी जेस्ट कई ड्रोने आकार उबर देती बि जर्लियां डड़ूआं ते चींगयां दी आवाजाने रात नों होर प्यानक बना देता से जदो रात काफी पिज गई ता बड़ी मधुर जई बरीक तो नहीं सुनाई देती जवें दूर किदरे कोई फकीर कतारा वजा रहा होगे फिर यह वाज जवें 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 कंदा ते सुवार होई के गोड़े वांग दुड़ा ने इदरे आ रहे ने अवाणा दा चौदरी कैन लगा चलो नठवन जीए पर उत्तम सेंग ने डर होके खड़ा रहा कोई देर बाद कोड़े दे टापांद यावाज बंध हो गई ते दूरों एक द्रख्त तुर्दा कंद नहीं उत्तम सेंग ने अपने कोल खड़े लाके दे के चौदरी नू क्या है यह ता असाने पीर जी ने कदे हे किसे कंदा ते सुवार होई के कुम ने न ते कदे किसे द्रख्त ते चड़ बेन ने बस जिस चीज ते चड़ बेन वह तुरन लगनी है ते चौदरी ने थिड की थिड कदी अवास्ट किया उदा रंग पीला वसार होया प्यासे पर उत्तम सिंग बड़ा ने डर ते सासी सूरमां सी बाणी दा रसिया उन्हें उसे वेले तुका उचारिया ते थे तू समरत जित थे कोई नाई उत्ते तेरी रख अगनी उत्दर माई ते फिर कु ते रुक गया जिमे जिमी वेच गडिया गया होए चाटको मगरों दो तेन आदमी द्रखत दे पत्या में चुबार निकले ते दरो दर नठन लगे द्रखत तड़ा मकारदा हेठा डेग पिया स्पाईया ने उन्हा आदमियां दा पिछा कीता थे उन्हानों पड़के सरद तोर ते अवान नई सीचोंदे के खाल से दी गड़ी एन उना दे सिर्ते काइम होए सोना ने ये पखंड रचया से जर्नेल उत्तम सिंग ने उना तिनना पखंडियानू वगारी बन लिया ते निहां खुदन ते लगाता मुड निहां पूरन दी किसे दी हिमत ना पई जर् तांग पगडंडियां तो लंके जाना हुंदे हैं फेठां डूंगियां खड़ां बग्यारां वांग मूँ अड़ी चाकरियां हुंदियाने बस पैर तिल किया नहीं के मौत दी बुर्की बने नहीं चोटे हुंदे हैं मैं एक वार नाना जी नाल कोडी ते बैके पेंड जारे आसी सेमी हुई कोडी सप्णी वांग वलेयस खांदी एक पगडंडी ते आइस्ता आइस्ता तुर्दी पहाडी दी टीसी वलवाद रेसी अग्या एक टुट्टी पजी ते वेत्री होई थां आ मींदी वाच्छडनी पगडंडी नूँच्यां बसूटे आसी पहाड दी कांद दे नाल फोट डेड फोट पगडंडी जखमी सप्णी वांग फिसी बैसी जित्तों कोडी ने लंगडा सी ओ थां पोर्सलात वांग सी ते हेठां खाई ने जबाड़े अड़े वैसान नेड पहुंचर तो पहले नाना जी ने मैंनो कोडी तो उतार देता कोडी दी तिखी नजर उस पुल्स रात ते पह चुकी सी सो अधर मुई ने सी कर दी नाना जी दी सारी हला शेरी बेकार गई नाना जी नो एक तरकीब सुझी ओ कोडी नो पिछावल मोड के ले गए ते फिर प अखी नाना जी कल्याई वड़े वड़े पत्थर टोके पग डंडी तेटी कान लगे मैंनू ओना नेड़े एक जंडी हेट बठा देता इना पहाडियां वीच जांड करीर ते चाडियां तो इलावा होर कुझ नी से उगदा मैंनू पोखला गई नाना जी ने कोडी दे खालस के ओधी पंजीरी खान करके मैंनू प्यास लग पई मूँ सुकन लगा मैं पाणी मंगया हसन लगे पुत्रा पाणी हित्थे कित्थे बस सुने घार चलना आए तो तू रज के पाणी पीवी तो मैं पाणी लिए जिद करन लगा नाना जी ने दूर थलंवाल इशारा करके मैंनू एक दंद कथा सुनाई जो मेरे जैंच हमेशा ले समा गई एक वार सारा साल मीना वर्या पाणी दी वड़ी किल्लत हो गई चिडी कावी सिप्पी पाणी वास्ते तरसन लगे तेना पहाडियां विचिक हिरन ते हिरनी दा जोडा रेंदा सी दोहां दे एक जोड़े उन्दे एक दूजेली पुड़कदे फिर दे त्रे नल दोहां दे चेरे चोंग गई अखांच डूंगी उदासी फैल गई दोमें पाणी दी पाल चे दर उदर पटकन लगे जिदर मूँ आउंदा तुर पेंदे स्रे नूत्रूंदे होई उदोमें ने डाल एक चपड कुल पॉंचे अखांच चम का गई पर छेती अखां बुझ गई यहां के उजे सारा पाणी सारा चपड सुक के लियाटे हो चुका सी उन्होर अगे कदम पुट्टन ले समरथा ने सी रही अचानक मायूस हिरन नूइक लियाटे उले दो कुट पाणी वखाई देता दो कुट पाणी तू पीले मेंडी खेरे हिरन ने हिरनी दियाँ उदास अखांच चाक देखया नहीं तू पीले हिरनी ने तरला किता तैंडी प्यास बुझी ता मेंडी आपे मठी पैवे सी दो में तू पी पहला तू पी कर दे रहे थे किसे ने भी कुट न परया अखेर दो में फडिक के उथे टेरी हो गए नाना जी ने दंद कता मेरा दिल वर्चान ली सुनाई सी पर कहाणी मुकद्यासार में फिर पाणी दी रटलाती अगे चल के तुगी ओ छपड़ वी खास सांज ते हिरन ते हिरनी ने हिकी दूए वास ते जान वन जाई याई उथे उन दो हिरन ते हिरनीक दूझे दे प्रेम्च बजजे तूँपी तूपी कर दे हमेशा दी निंदर सोंगे सान बस जेस छपड़ दे नेड़े हिरन दढ़ंगे बार दे फिर दे उसे नाली तूँपी दी कता जुड़ जन दे यहो कता राजस्तान दे लाकेच्वी इन बिने से रूप्च पर चलत है। रूप्च पर चलत है। रूप्च पर चलत है। रूप्च पर चलत है। रेत तेच कदे नंग मनंगेते कदे कपड़ेयां समेत विल्ले ददे फिरना। कदे रेत इक दूजेते उच्छालनी, कदे रेत चक्रोंदे बुनोने। जिते कदे रेत जरा गिल्ली हुन्दी, हाथ कडूंगा टुआ, खोदर नाल हेठों पाणी से मन लागदा। ये रचनां साडेली बड़ी अमुल्ली हुन्दी। साडेकार तो थोड़ी दूर चोहे सन। जितो सुवाणियां विही रंकती पीन वास्ते कड़े पर-पर केले हुन्दी। चोहांच स्वच्छ जाल्दी तार बुम्बदे के फुट दी रहन्दी। तरती अंद्रों आप मुहारे फुट फुट के सेमदा पाणी ताजा ते नरुआ हुन्दा। सुवाद जया जमें कोई दुद दियां तारां सिद्धियां मूँच मार रहा हुए। इस पाणी बारे एक कुम्माई किसे मुट्यार नू लम्मी चिकी सोर्च गौन्दियां मैं खुद सुने सी। जो अजवी मेरे जैन चोमें उमें दी उमें तरदी पई है। कोठे ते मोर डिठा, साडे चोए ना पाणी चनवे, मिश्री नालो वद मिठा। आमी ते पीवी चनवे, मैं कोड को माईयां तेरे। इना चोए नाल का इतरा दिया मनोत्तान जुडियां होयाने। एक चोए बारे रवायत है कि बनवास ते दिनी जो दो पांडो एद्रों दी लंगे सी तो उनाने बुकां पार पार के तो पाणी पित्ता ते इस नाम कित्ते। मुसल्माना दे वक्रे चोए हान हिंदुआं दे चोयां दो रता को परेड़ी। उनाने भी अपने एक चोया नाल पीर सुलेमान हजरत दी बरकत जोड रखी है। आशक नू मिलनाया कर दी सी। बान्नो को लाखरां दा हुसन से मोटियां स्या आखां जिमें चित्रे होन दियां। जिमें चित्रे दियां होन। चिट्टा दुद रंग जिमें संग मर्मर नालों बुत छेल के कड़िया हुए। नेरी मूरत मानों किसे चितरकारनेत स्वीर कड़ी हुए। ते ओदे विच प्राण पादित्ते हुए। किसे दुजे जहां तो त्री हुई परी। लोकी ओदे रूप सदकावनों हुसन बानों कैन लग पैसान। बड़ी अथ्री। कंड़े आनल खैबड़न वेच जिवे उनू मजा ओंदा। इक वारो दो पैरी इंचोय तो पाणी पारके कल्मकली जा रही सी किराच उनू नू नूरा वान मिलिया। जो एक खेत दे मुड कुगियां बटेरे फड़नली जाल वचाई छाग छैल आके बैठासे। नूरे दे हाच कुगी सी बानोंने कुगिनू पुछकार दे नूरे नू वेख लेया। ते ठुंक दी होयो दे कोल जाके कैन लगी। वे पैड़ेया। गुगियां मिचारियां दिखेड़े क्यो पैयारन है। एस सशोदी तेंडा के वगाड़ेया। बानोंनू कुगियां अपने वांगी मलू मसूम लग दिया। बानोंने एक खात नल कडा संबालेया। दूजे नल नूरे दे हत्तों कुगि फड़के उड़ा देती। नूरा बानों दिया नजरा नल की लिया गया। बानों जान लगी ता नूरे ने उदी वीनी फड़ी। नी तू मेंडी कुगि उड़ाई के अपुगि ते उड़ चली है। ते ओदों तो बानों जिमें खुद कुगि बणके नूरे दे जाल फस गी होए। पर दो तिन मिलनिया विचे नूरे ते बानों नू पता चल गया के उना दों दे खान दानांच पिछलिया तिन पीडियां तो वेर चले आ रहे है। हर पीडी एक दूजे दा खोन डोल दी रहे है। बस एहू पीडी सी जिस विच जिस कोई रंगनी सी कोड़े आ ते वेर कुछ मठे प्या गये सा। बानों ने एक दिन नूरे नू ताने नाल केया वे वेरिया मेंड अलो उखोदी पीवी छुरे जरा तिखे रखी बहता तड़फाई ना मैं तो ज्यादा पीड जर नहीं होनी ते फिर आपी बानों नूरे दे छते अनुपलोसी हुई केंदी वे वेरिया मेंडे प्रामा त हवाले नहीं है करनी जिसले गल हुगी उन अतेंडा खून करी सुटना है मैं अगो तुगी नहीं मिलिया करना ते नूरा पावान चुरुडिया होया केंदा बस जदो नातुगी तक है जन्नत नसीब होई गई है उन में तेंडे प्रामा हतोशी दोनों को ब्रांदा नहीं बस इको लाल से तुमिगी मर्दे की वेखले ते चलिया मांगदों में गलां कर दे रन्दे कई वार दुआ ने फैसला कीता कि वग्ये तो नहीं मिलनगी फेर वी नेरे स्वेरे पता नी केड़ी गयाब्भी शक्तियों नानू चोया आते त्रू लिया होंदी ते दो पर छा आमें एक दुझे च कोल मिल जांदे गाल पेंडे चे हूग गई बानो देपरा छवियां तेज करन लगे एक दिन डूंगी आतर काणा वेले नूरा ते बानो चोय दे पाणी चे लत्ता लमकाई गल्ली रुजे पैसन के दगड दगड कर दे बानो देपरा नूरे ते बाज आँटे बानो वेल वांग नूरे ते दवाडे लिप्ट गई थे उना उनने सारी आई चबीया अपणे पिंडे ते खादियां ते कूक दी रहे जालमों केड़े जोगना वेर कमाया जे ए सांकोजना आखो सिंगी पावे को सिटू मिंगी पावे को सिटू नूरा जे जान बचाके नठना चोंदात नठ सकदा सी, परोवी बनो ना लिप्टेया रहाते, दोहान एक दूझे दियां बावांच प्राण त्याग देते, लोक आखदे ने उस दिन जया चक्खड चुलिया के असमान लाल सुर्क हो गया, लोकी करा अंदर छेक के जा बैठे, पंची च जन दियां रूआ, अजवी मनुखी जामेच, चोयां द्वालेकुम दियां रेंदियांने, कई वार चाननिया रातांच, दोहान दे बुत्त हास दे, गुटक दे साफ दिखाई देन्देने, कोल पंचो ताव छाई माई हो जान्देने, नूरे बानो बारे कई टप्पे लोकां दे बुल्लां ते पुटक दे रन्देने, चन्ने नी दोध चाननी, तेंडा रात तकनीया नूरेया, होया बानो न दिल चाननी, पूरा चान असमाने ते, बानो तु धिसनी नई, नेरा चायाय जहान ने थे, ते चान चानननी नाल जोड़े नूरा ते बानो लोका नियां पावनावानूं हमेशा टुम्ब देरांदेने। पावनावानूं हमेशा टुम्ब देरांदे। पावनावानूं हमेशा टुम्ब देरांदे। पिंड दे चड़ दे वाली के छोटी जी पहाडी है। पावनावानूं हमेशा टुम्ब देरांदे। हिर्न माशोम उन्देने ते मूपिज जीवी। इसली बाल, उमर, हिर्न नाल अपना रिष्टा सेजे कायम कारलेंदी है। केंदेने से पहाडी ते कदि क्रंग रिषी तपस्या कीता गरदा से। उद्वय इलाका बड़ शांत दे रमनीक सी। दूर तक किदरी आदम जात विखाई ने सी देंदी। अजय रमनीक प्राक्यर्तक पसारे वेची बंदा अपने आप नालेक सुर होके अपनी हस्ती नूपचान सकरे। रोलेच ता बंदा वैसे वी गुवाचेया फिर दे। रिषी दा असली ना ता लोकी पुल पुला गये ने। पर वो इलाकेच क्रांग रिषी दे नानाल पर सिद्ध है। उनू कई रिधियां, सिद्धियां, प्रापथान। केंदेने एक वार रात चाननी सी, रिषी तपसियाच लीन उच्चे मंडलां चतारियां लारेया सी। उदे तपनू खंडत करनली इंदर नेक अप्छरा पेजी। उदी कुंगुरुआं दी मिठी छनकार रिषी दे मननू तरती दे खेचली आई। उसक्खां खोलीयां एक हुसीन मुटेयार चान चाननीच ठोमक दी वेखो दा मनमचल उठेया। मुटेयार दे चिट्टे गोरे मास नाल थुलकदे जिसम पखदे रूप चंग्याडे छड़दी जवाने ते मस्त दावा सामने रिषी दा वर्यांदा पत्थराया मन अत्रे कोडे वां बेकाब्बु अगया। मुटेयार नूँ कलाविच लेंडली वदिया पर अचानक पैर चुपाई एक पत्थर नाल टकरा के रुख गया। इन्ही देर तक रिषी ने अपने सारी द्यवी शक्ती कठी करके मननू संबाढ़ लेया। फिर उने सिद्या द्वारा स्रीर द्याड़ डंगानू विजोग के। उत्थी बखेर सुटेया ते करंग दी शकल चे तपस्या करन लगा। मुड कोई अपच्छरा उदी तपस्या खंडत करन ले उत्थे ना आई। दिन वेले रिशी दे अंग जंगली फुल बनके खिड जान दे। कोई अपच्छरा के में पच्छान दी। ते जदो कदे रिशी दा दिल करदा वो अपणी असली काया चा जान दा। लोग कहन देने करंग रिशी आजवी उसे पहाडी थे बैठा तपस्या कर रहे हैं। पेद के एस ते चिट्टा दुद दाड़ा। शायदो करांग रिशी होवें। जो सर्गी वेले अपने आंग कठे करके पूरी कायाज कुम रिया, कुम फिर रिया होवे। इना सब गल्लां कत्था सदका गुडे दाईक वक्खरा मूं मुहांदरा उबराया। इदा पिंड प्यारा के हसीन रौचिक प्रम्परामावळा। तान्वाब।